अलो शातियो मैं आनंद विप आपका अपने यूटूब चैनल कंप्रिशन गुरुप आरब का हर्दिक स्वायत करता हूं बुड मॉनिंग सभी के लिए सभी बच्चे किरोधनी आदव पूनम कुमारी जीतेंद्र राहूल सरमा गुड मॉनिंग सभी के लिए एक बार क्लास को सेयर कर दीजिए बहुत अच्छे तरीके के साथ आज की क्लास थार्ड हम लेकर करके आए हैं और जवर्दस्ट कंटेंट के साथ सभी को क्लास का भरपूर आरंद लेना है उससे पहले एक छोटी सी जानकारिया आपको बता दूँ हमने एक पोर्स लॉंच किया है स्सी जीडी का स्पिसल किया है मात्र 499 रुपे इसकी फीस रखी है फीस तो 2000 के सम्थिंग है लगवग इसकी फीस कम रखने का परपस यह है ताकि जिनका दे ना सभी तक खरचक कम गुस्सा जाता है कहाणी जो हती है क्यूंकि कम खरचे में कम पैसो में अच्छे अच्छा ज्ञान उपलब दो सके हर किसी काम में money matter नहीं करता है money does not matter education does matter हर जगे money matter नहीं करता कहीं ऐसी चीज़े देखी है ऐसी परिष्थिती देखी जाती है सिख्वा does matter सिख्वा matter करता है ताकि हर उस बच्चे को सिख्वा मिल सके हर बच्चे को मेह दा सके जो मैंस से ढरता है हमारा purpose यह है हर उस बच्चे को महत सिखाय जा सके ताकि जो महत से डरता है जो कहता है कि महत एक बहुत बड़ा हुआ है उस चीज को निकालना हमारा main purpose है और एक special हमने महत का निकाला है मात्र 399 रुपे जो आपके शामने थमलन लग रहा है special math के लिए है और हिंदी का भी चल रहा है quality का भी चल रहा है किलास को आप देखेंगे बहुत अच्छे तरीके से फिलाल यूटूब पर चल रही है यूटूब पर आप देखेंगे यह नहीं अभी यह मैं नहीं किर आभी good morning दुर्गेश लौबल बिल्कुल good morning hello sir जी sastryakal sastryakal बिल्कुल sastryakal मैं यह नहीं किर आभी मैं यह कर रहा हूँ किलास को देखने के बाद अच्छा आपको वो अच्छा किलास अच्छी लगे तो आप बिल्कुल कहना sir बिल्कुल खरीदेंगे मैं आपको बताऊ 300 रुपे में क्या है 300 रुपे में अगर मार्केट से जाओ तो 4-5 रुपे की बुक खरीदें बुक खरीदें के बाद क्या कंडिशन होती है आप उसे सौल पर भी नहीं कर पाते रखी रहती है यह कंडिशन में जाती है इसमें आपको लाइव क्लाश चलेंगी रिकॉर्डिट ग्लाश मिलेंगी पीडिएप मिलेंगी एक साल की वैलेटिटी मिलेगी और डाउट सैसन भी रखा जाएगा आपके लिए इस पेसल और आपको किसी प्रकार की कोई शमश्या है मैं आपको अपने बॉट्सप ग्रुप से लिंक कर लूँगा ताइक किसी प्रकार की हमारी जितने भी छातर जोड़ेंगे उनको किसी प्रकार की कोई भी समश्या क्रेट ना हो उनको समश्या क्रेट होगी तो हमें समझ से क्रेट होगी इसलिए हम इस प्राभजान को इसलिए लेकर के आए कम समय बहुत अच्छा कंटेंट आपको मिले ताकि कहतने भटके ना डोलो भटकने का कोई अफसर ना मिले ताकि यहां गए भटकना आपका खतम हो जाए किलास को एक बार सेयर कर दीजिए किलास को एक बार खीच करके सेयर कर दीजिए आपका भटकना खतम करना है हमें और अब के इस बार UP पुलिस SSCGD और UPSI अदर जो पैकेंस ही हैं इस समय 2021-22 22 तो बहुत लमीच है 2021 में आपको सलेक्षन दिलाना कि हमारा करतब पर होगा आप हमसे चुड़िए नेक्स्ट आप कोश्टन पर चलते हैं यह आपको जानकारी देनी थी नेक्स्टन हमारा आपके सामने लगने बाला है बहुत अच्छा कोश्टन मैंने आपको कल कुछ कोश्टन करवाए थे उन कोश्टनों में लगबग लगबग सभी को अच्छे लगे थे कुछ बच्चों के कमेंट यह आए थे मैं आफ्लाइन कमेंट देखे थे सर कुछ टाइम ज़्यादर ले रहे हैं देखते ही अंसर, मैं मैं इसको करवाने के बाद आपको podr बीदि बताया करूगा option से कैसे करना है ? कि और का ही कया इसे करना है ? सारी जाहिए आपको बता ही जायेंगे आप देंड रहिए तो रखो स्लली के पतीया क्या होता है ? महनत तो सब करते है किसी को सफलता मिलती है किसी को नहीं भी मिलती मिलती किसे नहीं पता है मिलती है सबको बसर तक किसको नहीं मिलती काब्यान नमस्ते कर दी सर सेयर बिल्कुल सेयर कर दीजी एक बार मिलती किसे नहीं जो बेट नहीं करता जो इंतिजार नहीं करता जो मेहनत नहीं करता उसे सफलता नहीं मिलती है जो मेहनत करता है मैदान में डटे रहता है डट कर मुकाबला करता है सफलता उसके पास खुद आती है उसके कदम चुमती या पता है गायत्त्री मैं आ गए बिल्कुल आ गए है इसका अंसर सभी को देना बहुत अच्छा कोशन है, पहला कोशन एक छात्र किसी संख्या को 3 बटे 5, कोई संख्या थी? हमें नहीं पता संख्या कौन सी थी? तेखाँ, एक संख्याती सपोस गरी, एक संख्या एक्स थी उसने कहा, एक माद्ध्य में करना एक्स में वह महारत्य क्या हुए मैं गुणा कर ग भाग कर दिया 3 बटे 5 से, जब इसमें x में भाग कर देगा 3 बटे 5 से, x में 3 बटे 5 से भाग कर देगा, तो संक्या क्या होगी, 5 उपरा जाएगी, तो यह संक्या होगी 5 बटा 3, यही तो condition मनेगी, इस यहां गुणा करने की बात करी थी, और यहां इसने क्या कर दिया, भाग कर दिया थीन बटा 5 तो संक्या बन गई 5 बटा 3 यही आपको समझाना था अब यह संक्या बन गई तीन बटे 5 से कितने होगही पज़ा भुए आप तुम्हें कुछ नहीं करना है आपर यह जो दो संक्या आराकिH hundred उा इसका और इसका ऐल्सियम लेना है पांच आर तीनका क्या होगा कर कि में महनत ऐंट इंतिज़ाद कर रहा ही ही हम ब्लकुल महनत भी करौ ऑर इंतिज़ाद भी करो इसमें क्या कितना होगा कितना होगा कितना होगा 25 अब यह कह रहा है कितने की त्रूटी हुई अब उसने उल्टा काम कर दिया तो गलती होगी आप किसी काम में उल्टा काम कर दें तो गलती होगी नहीं होगी बिल्कुल गलती होगी आपसे कहा कुछ और जाए कर कुछ और दो क्या करेंगा पता है माता जी या पिता जी कुटाई कर देंगे आपकी अगर उल्टा काम कर दो तो इसलिए गलती मत करना कभी हैं डिफरेंट कितन कि इतने की गलती हुई 16 कि इतने पर हुई नो पर इतने पर हुई नो पर हुई तो अब इसको सॉल्व करेंगे 16 बटे 9 अब इसका कितने बार जाएगा व्यादू कितना साथ शोलए एकम सोल बचा कितना साथ नो हेकम नुब सॉल्व बचा साथ नौ सत्तो ऐसाथ देचाटव प्राइख पर हुए यह आएगा है? समझाने में ठोड़ा काया लगता है, solve करने में time नहीं है लगेगा कोष समझना है? बताईए, समझ में आया नहीं समझ में आया नहीं पहला question बताईए Omkar Singh Good Morning Shivanga Tiwari Good Morning बताईए, समझ में आया नहीं ए बिलकुल Muhammad Nadeem बिलकुल ए अंसर सही है जान लगा दो, यह समय लो, छोटे को समूर्थ है, छोटे करवाने का पता है, यही तरीका है, आपको एक इस्टेप बाई स्टेप चड़ाय जाए, जब एक साथ चड़ोगे ना पता है क्या होता है, पहली सीडी से चड़ना होता है, आया सर, बिल्कुल समझ मारा चाहिए, न सभी का अंसर आने चाहिए सब्सक्रावर रजी मिस्तुन की इस В ऐसे ला से पस्विक का कि दुरुवश बिलकुल अगर डागए जहें सर जहें बिलकुल छप गया माइन भिल्कुल चपना चाहिए आपके माइड में चपएगा, किलास को एक बार और सीर कर दीजिए, मैत की किलास यार, बच्चे कम है, मैत की किलास में इतनी बुरी इस्तिती तो यह तो नहीं चाहिए, आपको पता होने से है, नेक्स्ट कोश्षन करते हैं, इसमें कहा एक संक्या को आठ बटे तीन से, आठ आठ सब्सक्राइब करेगा, तो उल्टी हो जाएगी, अभ इसको क्या करना है? इसका और इसका, ल्चिम ले लेना है, कितना है कितना है, 24 तो 9, अब यह काईगा कितने की गलती हुई, छोटी सी एक घडना ने, कितनी बड़ी गलती कारी है, पता है, 649 हो गया, यहां कितने के गल्ती हुई अब यह देखेंगे अब यह कितने हुई चौद हम से कहना है यही आपको समझना यह हम कहेंगे इसको काटेंगे 25 की मिल्टिप्लाई इसमें करेंगे स्वारी मैं इसमें करेंगे चार से पच्षिस आर चार से 16 अब इसमें इसकी गुणा करोगे तो कितना आएगा अब देखतेया अब एसी कोई केलकुरिशन गुणा वाली कंटिसन राइज़ है तुम्हें क्या करना है पच्च्पन की जैस 25 25 और्दों कितना हो गया 27 5 7 13 कितना हो गया 1375 बटा कितना था शोल है अब कितने बार जाएगा कितना होता है अब यह देखते हैं कितने बार जाएगा साचिंग 42 यह आएगा तुमारा भाग दे लो 137 पांच कितने बार जाएगा ओप्सन देखते हैं पॉल्ब अट्थे कितना है गार्ड तो अच्छ अट्थे आठ्थे चपण कर चया आठेकम आठवाच अ कितना हो गया तो बचा कितना एक उतालिया पांच ना जाने कि सब्सक्राइब बहुत मजबूत होने चाहिए इसमें 1375 बहुत बढ़ी आंसर इस तो मुझे ही पता है आपकी कैलकूलेशन कैसे पता पढ़ेगी मुझे तब ही तो आप कमेंट करोगे किलास को एक बार सेखर कर दीजिए किलकुल अस 시. और बीस राजुप्रजापति सर दोब़ारा बिल्कूल दोब़ारा बतातीय इक बार समझिए मैं 8 वटे 3 बताया आठ बटे थीन से गुणा करने के लिए कहा वो एक चतुरु ब्रक्ती तुना मार थी था वो कहता मैं तो अपनी तो क्या अपने पापा की न मानता में तू न माने बिल्कुल अपके मान जागा उसने क्या काम करा हमने उससे कही बेटा तुझा यहाँ भी गुणा करने, उसने क्या करा, उसने भाग कर दिया, भाग का मलदा उसने उल्टा कर दिया, गुणा करने कही, उल्टा कर दिया, भाग कर दिया, ये संक्या 8 वटे 3 गुणा करके आती है, तो भाग कर दिया तो उसने उल्टी कर दिया, तो तो 3 वटे 8 संक्या पलट गई, ठीक अपना लिखा चलो देखते हैं अब इस ने बोला मैं तो अपने पप्पा की न मानता में तु तो मानेगा बचा पड़ा रहेगा इसकी गुड़ना करी तो यह आगए 64 इसकी करी तो यह आगए 9 डिफॉरेंट कितने का है 55 का कितने पर 64 पर तो चौशट पर पच्पन का डिफ 500 पर चत्तर आ गया नीचे कितना था 16 इसमें भाग देंगे तो हमारा कितना आएगा असी पॉइंट 23 यह प्रतिसत इसका अंसर होगा पस यही तो कह रहा है इसमें समझने की क्या बात है इसको तो एक रीजनिंग का कोशन मानो यह समझ लो लिखे हैं भाई भाग में नहीं सर सोले अबे सोले ही तो लिखा मैंने इसको एक बाग लास को सेर कर दो बई नेक्स कोश्चन जान लगा तो कोश्चन में बड़ा बच्चा कोश्चन आ गया बई यह तो बड़ा खतरनाक कोश्चन है कोई दिक्कत ना है जब हमारे कंबिशन गुरू के स्टुडेंट खतरनाक इसको खतरनाक कोश्चन खतरनाक नहीं होगा अभी देखते हैं किसा ऊच्छल कि मज़ा आप ने बहुत अच्छर रिकोर्ड बनाया और आज भी ऐसा ही डिकोर्ड बनानी एग्लास हुआ जबर्दस्त है इसका अंसर दो लाइक तो कर दो मजा नहीं आ रहा क्या कि बहुत चतुर बैक्टी था उसका भंडारे में जाने का बहुत सौक था बताऊंगा इस कहानी को भंडारे वाली को बहुत अच्छी कहानी है अच्छी कर दिया तेरह सब चत्तर है शोले है शोले मठे 128 नहीं होते है शोले मठे 128 नहीं होते इसमें से भाग देंगे बचा कितना बन सेवन फाइव सोले का देंगे सोले मठे 128 पंच उतालिया पांच शोला ती आड़ तालीस बचा कितना है यह बचा आपका साथ पोइंट विल्कुल बहुत बढ़िया आई साही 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 बहुत बढ़िया पहुचे बहुत बढ़िया आप 304 पंच शोले ऑटालिस यह तमारा सत्रे नौ तॉली तोले पंच शे अस्ति पिचासी है बिल्कुल आप्सन सी होगा इसका अंसर ओप्सन सी होगा इसका इसका अंसर ओप्सन सी होगा क्या होगा यह थे था भाग दिया हमने कि 1375 भाग देंगे कितने का सोले का सोलाती सोलम सत्ते सोलम अठ्थे 128 बचेगा कितना यह बचेगा आपका नो सोल नो बचेगा फिर सोले का भाग देंगे सोलम बचेगा इसका इंसर यह होगा बहुत अच्छा बिलकुल बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा लिखा है बहुत बढ़िया गात्री कुमारी बहुत बढ़िया जी जी कब से बोल रही हूं आपने सुना ही नहीं बिलकुल बहुत अच्छा गात्री कुमारी आपने बहुत अच्छा, यह समझ लीजिए, आपका ध्यान ऐसे ही पता पड़ती है, आपका ध्यान किदर है, इस चीज को देखो न, next question, next question, next question, इसका अंसर दीजिए, यह आपका question आपके सामें लग गया, बहुत अच्छा question है, सभी को जब आप देना है, एक परिक्षा में 200 बिद्यार्थी थे, एक परिक्षा में 200 बिद्यार्थी थे, जिन में से 900 लड़के और सेश लड़कियां थी, 32% लड़के तथा 38% लड़कियां उत्रिण हुए, होग तो कितने प्रितिसत बिद्यार्थी अनुत्रिण हुए, अब सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही ह इसका अंसर दीजिए, इसमें अंसर तभी काने चाहिए है, ऐसे कोशन पेपर में आएंगे, ऐसे कोशन पेपर में आएंगे वही, इलाज को सेयर कर दो भी एक बार खीज करके, इसका अंसर क्या होगा, खीज कर सेयर करो, अब इसने बोला है, एक परिक्षा में, कितने विद्ध्यारती थे दो हजार इसने कोशन में कह दिया 900 लड़के थे लड़के कितने थे 900 बोईस थे और 1100 क्या होंगी लड़के होंगी यह तो आपको सुचने वाली बात है बेशक नहीं दे रहा है जब 900 लड़के हैं 2000 मैंसे 1100 लड़के होंगी नहीं होंगी 1100 लड़के होंगी अब इसने कहा हमसे 32% लड़के 32-33% लड़के और 38% लड़किया 38-33% लड़किया क्या होगा पास हो गई इतने हो गई पास हो गई अब इसने कहा फेल कितने विद्ध्यारती हुए हैं फेल यह मांग रहा है फेल का record अब हमने कहा जब 32% पास हुए है तो फेल कितने हुए होंगे फेल जो हुए होंगे कितना हुए होंगे इसका कितना परसेंट हुए होंगे 32 में 68 फेल हुए होंगे 68% और यहां यह फेल हो गए और यहां कितने परसेंट 62% यहां fail हुए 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 यहीं तो हुए हुए 68 यहां पर 62 यहां पर अब हमने इसका 900 का 68% निकालेंगे तो 0 इसका 68% निकालेंगे तो 1100 का 62% 1100 का 62% निकालेंगे तो 0 0 से 0 0-0, 9-8, 72 का 2, हासिल को, कितना बचा, 9-8, 72 का 2 हासिल को साथ, 9-8, 54, और 7 कितना हो गया, 54 और 7 कितना हुए जल्दी बताओ, ये हो गया, 54 और 7 ये हो गया, 61, कितना हो गया, 61, अब कोशन क्रेट होता है, ग्यारा दूनी, बाइस का दो, ग्यारम चिक्के, चाहसट अरदो, और सट, ये दो कंडिशन आती है, अब ये हैं हमारे फेल इस्टुएंट, ये हैं फेल मारती, ये हमारे योगी जी के सरकार तो है नहीं, तो यह ही पास हो जाएंगे, ठीक है, 1294 कितने हैं, फेल, 1294 में जाता है, 1294 में पेल, अब इसने कहा हम से, प्रեկतिसद बताओ, 1294 में जो फेल हैं, कितने में से हैं, 2000 में से, 2000 में से, 2000 बटे में रख दो, इंटू 100, 2-0 से 2-0 खत्म, 2 से काड़ोगे, 2-6-12, 2-6, 2-2, 2,4,8 बचा कितना? 2,4,8 बचा कितना ये बचा? 1, 2,4,8, 2,7, 14, 2,7,14, पूरा कट गया है 2 से, अब ये नीचे 0 बची, 4,4 ये 0 बची, 647 बचे 10, इसको solve करेंगे, तो एक संग्या बाद कोइंट आ जाएगा, 64.7% इसका सही जबाब होगा 64.7% इसका सही जबाब होगा option B option B इसदा right answer उपेंदर बिल्कुल बहुत अच्छा बहुत अच्छा जबाब दिया है लगबग सभी ने Sonu, Narayan, Anil Kumar Narayan, लगबग सभी ने जबाब सही दिया है class को share कर दो वे एक बार उसको भंडारे में जाने का बहुत सौक था वो अच्छी टी-सर्ट अच्छे पैंट उस पर चपल नहीं थी वो नई चपल लेकर का आया था और हलुआ का बहुत सौक इन था हलुआ जो आपने खाया हो हलुआ का बहुत सौक इन था भंडारे में जाने के बाद नई चप्पल लेकर आया 200-300 रुपे की बहुत अच्छी जिससे भंडारे के लिए लाया था भंडारे में अंदर गया चप्पल भारतार करके अंदर जाने पर तो हलुआ खतम जब भारता है गुस्से में तो उसकी चप्पल गया उस पर क्या स्थिति गुद्रियों की पता है अगर आपने थोड़ा ध्यान नहीं दिया ना बहुत बुरी स्थिति गुद्रेगी हलुआ भी खतम और चप्पल भी गया नेक्स कोशन इसका जबाब दो इसका जबाब सभी क नेक्स कोशन आपके सामने लग गया है कि इसका जबाब दो इस अभी लोग कि इसका जबाब सभी काने चाहिए कि खीज करके अंसर देड़ों कि पहला कुश्यन है 495 रुपे को ए बीसी में इस परकार बिवक्ट किया गया है कि भी ए से 25 परसेंट अधिक है तता सी वी से 20 परसेंट अधिक है तो ए का भाग पूछा है किसका ए का भाग पूछा यह आपको बताना है ए का भाग बताना है बिल्कुल बताएंगे कौन सा समझ में नहीं आया बई लाश्ट कोशन ओल्ड है सर कुछ नहीं बिल्कुल नहीं बताएंगा भी बताएंगे नहीं यह अगर सेलेक्शन ना हुआ तो घर बाले उटेंगे और पूछा बिल्कुल बिल्कुल ठीक है अगर सेलेक्शन ना हुआ तो घर बाले उटेंगे और उचे भी कोई ना बिल्कुल सही कह रहे है इसका अंसर क्या होगा इसका अंसर क्या होगा भी इसका अंसर क्या होगा जब समझ में नाया करें ने जब कोशन चल रहा है उसके साथ की साथ आप कमेंट दे दिया करो तो जबी समझा दिया करूँगा इसमें दे रखा है 395 रुपे को बाट ना है अब यह कह रहा है बी को ए से 25 परसेंट अधिक 25 परसेंट की बेलू कितने होती है एक बटा चार यह है यह यह जो है एक बटा A को मिल रहे हैं B को A से B को A से B को मिल रहे हैं A से 25% अधिक अब B को मिल रहे हैं A का 4 हैं तो B को मिलेंगे 5 इसका अधिक 4 A का हैं तो B को मिलेंगे 1 अधिक तो 5 25% अधिक अब इसने का है C से 20% अधिक C से 20% अधिक किसको मिलेंगे B को अधिक मिलनआ है कितनी होती है एक बटा पांच तो कितनी हो गई 6 यही सवाल कह रहा है कितनी हो गई 6 नहीं A को B से B को A से 25 अधिक B को अधिक मिलना है अब यह कह रहा है तता C से 20 अधिक तता C से 20% अधिक, C से 20% अधिक किसको मिलना है, C का 5 है, तो इसका 6 होगा, यही आपसे कह रहा है, यहाँ 6 रखेंगे, यहाँ 5 रखेंगे, जो बरावर के जो कॉलम होते हैं, इसकी नजदी की संग्या से फिल करते हैं ध्यान रखना, 6, 4, 24, 5, 30, 25, यही आपको इसका इसको करेंगे, 5 और 4 कितना हो गया, 9, और टोटल, 2, 2, 4, 3, 7, 79 बरावर, 89 बरावर कितने के, 395, 395, अब इसमें आप इकाई कंग से देखोगे, 9 के टेवल में भागा, 9, 5, 45 आता है, बाकि 5 इकाई कंग किसी में आता है, यह कड़ेगा पूरा 5 बार, इकाई कंग से ही एका पूछा है, तो 5 की मल्टिप्वाई ही यहा करो, 24 बंजा, 120, एका कितना होगा, 120, एका 120 है होगा, अगर B का पूछता है, तो कितना होगा, 3 बंजा, 15, अगर C का पूछता है, तो 25 बंजा, 125 ऐसे ही सभी का निकालना है, 120 वालों का बिल्कुल अच्छा अंसर है बहुत इनसर एक सो बीस रुपए आप्सटें बी बिलकुल बहुत अच्छ अनसर है गें भूस बहुंद में और निल्कुल बहुत लिएन्स, कुमारी बहुत अच्छ शय आपया है। नेक्स्ट कोशन अंसर आगे अभी समझ में आगे बहुत बढ़ी है समझ माना चाहिए कि लाज को कल का रिकॉर्ड तो तोड़ दो भई कल का रिकॉर्ड भी नहीं टूट रहा आप पर चलो और आया सर बिलकुर समझ में आएगा रेक्शन वैलू से बिलकुर समझ में आएगा नेक्स्ट नेक्स्ट आपके सामें लग गया है सास्तोबीस रुपे को आएगा तड़ेशट परसेंट राम द्वारा खर्च किये जाने पर बहक इतनी बचत करता है पिछला रिपीट करो शने 35 mean रूपे को बाठनी की बात करी है कि यह बोला कि कि आया सर बिलकुर इसका अनुपात मैं यह बोला एक को बी को ए से 25 परसेंट प्चिस परसेंट की वैल्लू आप बना लोगे तो एक बटे चार होता है कि एक बड़े चार आता है चार से एक अधिक तो पांच हो जाएगा तो रेशियो से कर लेना आ जाएगा समझ में कि सब्सक्राइब करवा रहा है परसेंटेश चलना है कि यह बोल रहा है साथ सो बीस रुपे को कि नॉट्स बनाएं धीरी धीरी पढ़ाएं कि अब इसके इसको देखो आपके बहुत आराम से समझाओंगा था सब्सक्राइब को कि इसने बोला कि पुल हमारे पास सो प्रहतिशत था कि 63 प्रहतिशत इसने इसकी आया का 63 परसेंट खर्च कर देता है उसने एक बैक थी था बहुत चाला गाधिमी था उसने 63 परसेंट खर्च कर दिया तो उसकी पत्नी पूछ रही है आपने बचत कितनी करी अरे इसमें पूछनी क्या बात है जब मैंने तुझे खर्च बता दिया तो घटा नहीं सकती कुल लाए मैंसे खर्च को तो उसने का बिल्कुल कितनी करी तो उसने कहा मैंने यह करी अरे इसमें से घटा हो गए तो 37 परसेंट इसने क्या करी बचत यह तो हो गया खर्च और यह होगी बचत यह तो थी चत्राज़मी की बुद्धी खराब इसने तो मेरी बचत निकाल ली मेरा तो अकाउंट खाली हो जाएगा अब यह अकाउंट खाली नहीं होगा हम बताएंगे कैसे यह काम करना है उसने का 720 रुपे को बाटिये 720 रुपे में मुझे बताइए बचत कितनी है बचत कितनी है मैं बिल्कुल बताएंगे 720 रुपे में बचत कितनी है तो ऐसे ही अब हमारी कुला है हमारी 100 परसेंट है यहां पर वहां कितनी थी 720 थी यही तो सो पर्सेंट बराबर हमारी हाँ पर सो परसेंट है वह उसने कहा मुझे बचत वताईए बचत कि उसने बोली तो बचत की मल्टिप्लाई कर दो कितना 37 परसेंट यही सवाल कह रहा है यही सवाल कह रहा है अंसर आजाएगा आपका तरजी राम राम बिल्कुल राम राम जीरो से जीरो खत्म अब इसको काट हो गए साथ सोबीस तुमारी यह हो गया ठीक है खर्च बचत उसने कहा साथ सोबीस रुपे को आया का राम द्वारा खर्च के जाने पर उसकी बचत कितनी है लगवग लगवग सभी को आ गया है तो आप गलत बना रहे हो गलत कैसे बना रहे हो ही उसने का साथ सोबीस रुपे की आयागा पैसट परसेंट खर्च करता है पैसट परसेंट खर्च कर रहा है सौरी पैसट परसेंट तो क्या 35% बचत नहीं करेगा, तो यही क्या रहा है, बिल्कुल, अब 65, 100% बरावर कितने के, 720 के, इंटू 35% बरावर कितने के, बस यही है, थोड़ा संक्या थोड़ी छोटी है तो दिक्कत हो रही है, इसमें, 0 से 0 खतम, 2 से काट होगे, 36 बार, और 2 से काट होगे, 2 से 36 बार 5 से काट होगे, 7 बार, अब इसमें देखो, साच्छिंग, 42, तो दो किसमें है, 200 बामर में, एक यह उप्शन में, जिसमें एक आइकन के 2 है, ऐसे कर सकते है, 200 बामर इसका रहा है, सही इंसर होगा, अब सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है, थोड़ा, इसमें कोशन, 65 की जिए इसका रहा है, थोड़ा, इसमें कोशन, प्रॉब्लम है, आपको तो सही दिख रहा है, पर, आपको सही दिखना चाहिए, 200 बामर राइट अंसर, बिल्कुल 200 बामर सही इंसर है, बहुत अच्छा अंसर दिया है, अब बताईए, समझ में आया नहीं, बिल्कुल नाम लिया करेंगे, शोनू, आपका ही नाम से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, जोक से चाहिए, गुरु जी आप बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, और अब तक आप कहां थे, आपने कोई इंस्यार कर रहे हैं, और यूटूब पर, बिल्कुल, मैं आपके साथ था और आपके साथ हूँ और आपके साथ रहूंगा, बसरता आप टाइम सा जाए करो, एप पर फायदा लेने के बाद आपको पता पढ़ जाएंगे, क्या का फायदे हैं, ठीक है ना, एप पर जाने के बाद आपको इतने फायदे दिखाई देंगे, हमें तो ही फायदा है, र सो रूप एमें से आप 65 रुपे खर्च कर देंगे तो आपके पास कितने बचेगे 35 रुपे अब उसके पास कुले 720 रुपे थे कुले हैं 100 परसेंट है 100 परसेंट की वेलू 720 के बराबर इन्टू 35 परसेंट की कितने के बराबर प्रेतिसत से प्रेतिसत खतम हो जाता है बराबर में द्यान रखना 0 से काट होगे 0 कतम 2 से काट होगे 5 बार 2 से 36 बार 5 से काट होगे 5 सत्त पहतिस 7 चिंग 42 7 त 21 और 4 25 तो 20 पमन ऐसे होगा next question शिवा माहब बिल्कुर सही अंसर है सर जी कभी हस भी लिया करो औरे बिल्कुल बिल्कुल हसेंगे भई बड़े खुस हो जाते हो हसने के नाम से था इसका अंसर दीजिए पाजी कित तु आए सो इसका अंसर देना तुस्सी किलास को भई सेजर कर दो एक बार अमने तो कती हद कर दी सरबा तो बहुत पैसा लगता है सरबा तो बहुत पैसा लगता है आप यहीं अच्छे से पढ़ाएं हम सेर करेंगे बिल्कुल सेर करो एक बार एक बार सेर करो बिल्कुल बहुत अच्छे से इसका अंसर दीजिए सभी लोग इसका तो आप हस्ते खिलते बना दोगे यह तो बच्चों वाला कुछ ना आ गया बच्चों वाला आ गया ना हस्ते खिलते बना दोगे इसका अंसर दीजे सभी लोग जान लगा तो क्लास में पता है इस क्लास में बच्चे ना आए तो बेकार है मेत की गिलास में सबस्यादा रेंड रहता है बच्चोंगा एक हजार राजपूत बिल्कुल बहुत अच्छा गौरी शंकर सरकिस की तैयारी कर ले सरकिस की तैयारी कर ले रहे राजपूत बिल्कुल बहुत अच्छा राज राज राजपूत बहुत अच्छा अंसर आया है बहुत अच्छा चौनू बिल्कुल बहुत अच्छा लगवक सभी लोग अच्छा अंसर दे रहे हैं इसकी प्ले लिस्ट बना देंगे ठीक है बाकी यूट्यूब पर पाट तीन है यह रतन साप बड़ी देर में जागे हो वई तरदार जी बड़ी देर में जागे हो आप यह किलाज जो चलती है नौ बजे से चलती है इसका अंसर दीजिए अब इसने कहा है किसी बस्तू के मुल्ले में हर बर्स दस परसंट की प्रद्द्द्ध होती है हर बर्स दस परसंट की प्रद्द्ध होती है दस परसंट की बैलू कितने होती है दस बटा सो जीरो से जीरो तो एक बटा दस होती है दस परसंट की प्रद्द्ध होती है इसने कहा हर बर्स दस परसंट की प्रद्द्ध हो रही है तो तीन बर्स के लिए बोला है पहली दस थ होती है उपर वाली संक्या के घमेशा ब्रदी तैसर एक भैलूव के उपर जो संक्या होती है हमेशा लिकरते है कि मुख भैलूचिछ तो कितने कि जेंदक हो सब्सक्राइं बरने छोड़ Andrew कमी गुड मॉर्निंग माई डियर बिल्कुल साक्षी सिंग बड़े लेट आये होगी यह कंडिशन रहेगी आने की नैस्ट अब इसने कमी की बात करी इसका क्यू कर दो तीन बर्स के लिए सवाल में बोला है तो क्यू करने के बाद यहां एक हजार आ जाएगा और यहां बरतम तो पहले कि थी एक हजार पहले इसका पी वर्स पहले कितनी थी कि एक हजार आपको भी इसका अंसर समझ में बाह घा एक बताई है नहीं जब यह तीन बर्स के लिए कहता है तो cube करते हैं अगर दो बर्स के लिए कहता है तो square करते हैं इस चीज को द्यार लगना ठीक है? बताईए इसका समझ में आ गया नहीं? दुबारा तो नहीं बता ना? बेलकुल समझ माने चाहिए है, next next question आपके सामने आने वाला है इसका अंसर दीजिए बहुत अच्छा अंसर है आने चाहिए बई अब कैसा उड़ा हो गए या आप पर पता है इन बर्स के लिए इसको भी बोला है अंसर दो इसका सर आर्मी की तेयारी नहीं है तरह तो गौरी शंग बिलकुल जोक्स मार भी द्याकरोशके जोक्स मार दें अगर जोक्स मार रहेंगे न जिंदकी जोक्स बंजाएं द्यान रखना चार मित्र थे phenos उनका मन था रुम लेकर रहते थे रुम लेकर रहते थे तो एक दिन जाते हैं खाना बनाने का उनका प्लान नहीं था वो जाते हैं एक साधी में मेरी जुम में जाते हैं तो उनका चारों मित्र जाते हैं उसको पकड़ लेते हैं बेटी वाले बेटी वाले पकड़ लेते हैं तो वो कहते हैं बेटी वाले पुस्ते हैं आप किदर से हो वो कहते हैं हमें लड़का वाले, फुरंटा आयाते हैं लड़का वाले, वो कहते हैं आप किदर से व? हमें लड़की वाले की तरफ से जब दोनों का अवर्ण सामनें टक्राव हो जाता है तो पता क्या वी इत्ती है? हम नहीं किदर सा तो निकल लो बच करके, हमें उधर से, जिदर से जान है कि इसका अंसर पताईए आठ जार लग लग सबीक्षब का है है और आपने जवाब नहीं दिया आध्या पुर्शन आएंगे मैं इसके जो आएंगे एक दो कुशन बस इसका अंसर क्या होगा किशी माल ने 10% गराबट आते, गराबट का मतलब है कमी, 10% का मतलब 1 बटा 10, जब 10 की गराबट आएगी, 10 थी, तो गराबट आने क बात कितनी हो जाएगी, 9, यह पहले और यह वर्तमान, यह पहले और यह वर्तमान, जब 3 slavery की बात करिये, सवाल में ? इन वर्स की बात करिए , इन वर्स पहले खरीदा गया मुल्भ relevant कितनी है , पर यह हाज़र हो जाएगा और यहान कितना हो जाएगा ? 729 एंट इसने का सूर है वर्तमान कीमत कितनी है ? 830 नही cukे है , 729 बडाबर 88 ज़ाएगा 32 के, 58 32 के, अब इसका, तुम्हें क्या देखना है, 9 में कितने की multiply करी जाए, जो 1 आइक गंग के 2 हो, बताइए, 9 में कितने की multiply करी जाए, जो 1 आइक गंग 2 हो, 9 में multiply की जाएगा 8 की, 9, 8, 17 यही तो होते हैं, बस किसी जाड़, 7, 8, 56, तो इसके something तो आठ यहां आया एक की वेलू आई आठ तो आठ की इसमें गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा आठ हेजार इसका सही अंसर होगा जिन्हों नहीं आठ जार दिया तो इल्कुल बहुत जबड़त संसर समझ में आ गया वही पैट में कोशन आएगा द्यान रखना एसा ही कोशन आएगा एक रखा हुआ कोशन मिलेगा इसमें से पैट का द्यान रखना परसेंटेज में है पैट में परसेंटेज है पैट में परसेंटेज है नौ अठा बैतर बिल्कुल बहुत बढ़िया चार-पांच बार सुन सुके हैं इसका अंसर बताइए एटा से हैं उज्जेर सिंग बिल्कुल एटा से मोस्ट वेलकम है एटा उत्रप्रदेश हम भी आपके पड़ोसी हैं इसका सभी को जबाब देना है इसका सभी को जबाब देना है बहुत अच्छे तरीके से सुन्दर सा जबाब देना है कृज़ का इस सब्याते हैं Dr. आप इसका अंसर दीजिए U इसका अंसर क्या होगий एक गांउन की जन्संक्या ने में प्रति बर्द 5 प्रतिसद की ब्रधी होती है ऑफ बद्र grens के तो चारजै चारबर 10 हमान चारज्जै कि इसका अंसर सभी काने सी है वो ही एक गाउण की जन संक्या पांच परसंट कि ब्रद्धि होती है 5% का मतलब है एक वटा बीस अब ब्रद्धी की बात कर रहा है कमी की बात कर रहा है तो पहले हमारी बेस वैलू कितने थी बीस जब इसमें ब्रद्лый हो जाती है 20 मैं ब्रद्द्ध के पार कितनी हो गई 21 यही कि पुला है अब समय कितना दिया है इसमें इसने दिया है दो वच का तो दो वच का मेना आपको बताया था जहां 3 तो क्या करना है 3 देने परसको कि रहना के और जहां 20 का पर क्फटने हो गए 421 अब इसने कह था 건 faren 841 नहीं ती कितने चारहजार चारहजार शुक्ताहलीस बराबर cheerful फिस साध्युकत बराबर 5410 4,000 इसका सही अंसर होगा किस किस का 4000 इसका 4,000 आया यहीं 0 बढ़ा लोग किसका 4000 आया बताइए सबी लोग 4000 किस किसका सौनू बिलकुल देवेंद्र बिलकुल समझ में नहीं आया बही इसका 4000 आया सभी का 4000 लग वग कमेंट में सभी बताईए अक्यलास को सेयर कर दो बई लाइक कर दो जितने बच्चें लाइक नहीं कर रहे लाइक की भी कमी पढ़ दी है लाइक तो कर दो मेरे महारतियो मेरे प्यारे पटा के ओ पटा के छोड़ने तुमा पैट के भी फर मैं अब भूआ दूआ कर देना पेपर को मैं तो आपसे डर मैं को आपसे खौफ हो जाएगा पता है वह हिसाब करना आपको कि अमस्ज में आ गया नेक्स पूसल सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, बिल्कुल बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, आप पढ़िए, अब गायतरी कुमारी कह रही है, सर आप सुनते हो नहीं हमारी, सुनतो रहे हैं आपकी, हम लॉड़ा से हैं भई, बताईए क्या दिक्कत है, आप की सुनेंगे पहले, नेक्स्ट कोश्टन अब ये कोश्टन है बहुत जवर्दस्त है आप इसमें छक्के चौके लगाऊगे आप छक्के चौके कैसे लगाई जाते हैं पता है ऐसे छक्के चौके लगाऊगे आपको मज़ा आ जाएगा छक्के चौके लगाने में कैसे लगाई जाते है इसका जब जब आप सभी देंगे इसमें छक्के चौगे आपको लगाने है कैसे लगाने है इसका जबाब सर कोई साहरी हो जाए है सर डेपी देखतर लगता है जैसे किसी ने जैस्ट लगाई हुए सहरी हो जाए ही बिल्कुल सहरी होगी क्यों देकAR्न Two tari by AH इसका इना सवाelे करने के बाद पद सहरी होगी बिल्कुल को भान रखे योदे देंगे कि इसमें क्या एक बल्ले बाजनी 110 रर्मस जिसमें गी nonprofits इ्लेगे थे उजब sf ऑचब भाब जन्व बंद दनी खिलाडी ने अपने रनों के कुल योग में कितने प्रतिसत रन विक्किटों के बीच दोड़ कर बनाए ये जबाब देना है आपको इसका अंसर दीजिये वही एक राजा था एक राजा उसने जयोतिस को बला लिया अपने पास इसको जयोतिस को उसने अपने पास बुला लिया उसे बुलाते ही राजा ने क्या काम करा जेल में डाल दिया राजा बहुत खतरनाक था उसने जयोतिस ने कहा उससे मेरा गुना क्या है जयोतिस कहता है मेरा गुना क्या है तो राजा कहता है आप ये बताइए और आपको तुम्हें पता होता तुम्हें अपना भविस्य पता होता तो आप यहां क्यों आते जो यही आपका गुना है उसे अपना भविस्य पता होता तो जील में क्यों आता तो इसलिए लोक साहई दी सुनने आएं सबसेंगे। इसका क्या होगा? एक बल्ले बाजने 110 रन बनाएं कितने? 110 रन बनाएं 110 रन बनाने के बाद इसमें एक कंडिसंट 3 चोके मारें 3 क्या मारे? 4 के तो 3 चोके में 1 रन ले लिए, बहुत अच्छा कराई बहुत अच्छा मारते है, 3-4 में, 3-4 में कितने रन ले लिए, 12 रन ले लिए, पुर उसके बाद इसने करा, 8 छक्के, कितने, 8 छक्के, 8 छक्के के साथ कितने ले लिए, 48 रन ले लिए, ये तो इसने टोटल, 6 रन कैसे लिए, 4 और छक्के, 4 छक्के से 6 रन लिए, और वैसे हम हमारे 110 एक साट में से साठ ले अर्ण दिये लिए के चौ के कशा के को इस हुआ जिए आर ग्रेंगे को कितने क्लेख के रहे हैं । तो आ ये पैड स्व फापान श चॉड्खक्त का एप थबत गैं मैं शॉ और अधाथ त्वD पचास हो गया, अब इस नहीं बोला, पचास, पचास बिकिट लिए, बिकिट पचास लिए, कितने मैं से लिए, 110 मैं से, 110 मैं से, इंटू हंडर्ड पर कितना, 0 से 0 खतम, 500 बटा, 11, 11 चौक, 44, बचे कितने, यह बचे आपके 6, 11 बचे, 55, तो 45 है, पांच बटा, 11 परत्से से जिसका इंसर सही होगा, A option मैं, A बिल्कुल option, B इसका शही इंसर है, क्या, B इसका शही आंसर है, B इसका बहुत जवर्डस इंसर है, B, इसको लगा दो, B इसका सही इंसर है, मूरे आपा सांग कूट दें गे कोई देखर नहीं इसका समझ में आया वह जिसके समझ में आया हो बता दो एक वार कमेंड करके जिसके समझ में आया हो एक बार कमेंट करके बता धो है लाज को शेयर कर दी जी एक बार ढंग से कि आपके सामने लगने वाला है तो अच्छा कोसटन है कि कि इस तरह के मन जते हैं बहुत आशान चोसन अपकाoure future सब कहां से लिया इस को संगो बहुत इजी कोशन है लाने का प्रफश्य यह को संगा डारेक्शन दिखाना किस प्रकार कोशन बना बनता है कैसे कोशन पूछ ले जाता है एक्जाम में कि नेच्ट मिल्कुल इसका अंसर क्या होगा कि इसका जवाब सभी गाने सी है देविंद्र राना खाना नहीं मिलेगा हमें घर से अरे बिल्कुल दिख नहीं रहा कल को थोड़ा धंग से करा करेंगे अब साब दिखाई दे रहा है लाइस्ट प्राप्ट सग्राउशन अक्सतप paints ऑप्सन जो है यह जो दिखाई भी दे रहा है एक सो पेंटीसा है अपना वाइक करने के बाद रईक डिलेकर आना घे मैं इसका क्या हो होगई संक्य प्रेक्शन वेलू सॉल्व करोगे 27 दूनी 54 और 55 बटा दो होता है 25 बटा दो होता है इसों सॉल्व करने के बाद अब इसको प्रेतिसात है प्रेतिसात हटाएंगे सब्सक्राइब ग्यार बटा चालिस के बाद इसको मिटा देते हैं ग्यार बटा चालिस को रखते हैं कि यारव वाटा चालेस बैलु ह्यारे म API, 2018 सभी सथ एक वटा दो की चखेंड है अनोरा की अच्हें हमारी कितनी है चालिस कितनी है चालिस में तीन की उणा करोगा तो कितना है एक हैगा 120 120 इस्का है टन्सर होगा एक तुर इसका होगा बिलकुर सिवा महार बिलकुल हमज में आ गया नेक्स्ट इसका समझ में आ गया नहीं जल्दी बताईए इसको दुबारा तो नहीं समझा ना सभी बताईए समझ में आ गया बहुत इजी सवाल है आप कहेंगे कहां बच्चों बारे सवाल ले आई सर कह रहे दें टॉप पर ले जाने के लिए सवाल आपके सामने आगे है तॉप बर भी ले जाएंगे है वहें एक हो लगाओ थे रहाए प्रजी गजब दे रहे हो तरहने ले रहे हो शौनू बिलकुल सौनू आपका नाम जरूर लेंगे हूनम कुमारी कौन सा सवाल है पुनम कुमारी संजे विनराज विलकुल इसका अंसर दो भई किसी संक्या का सही एक वटेद दो प्रतिसत यदि नौसा हो तो संक्या का वासर सही एक वटेद दो प्रतिसत कितना होगा जब बताये तर हम भी बड़्दी पहन के आएंगे आपके पास बिलकुल बड़्दी पहन करके आना अच्छा लएगा जब आप बड़्दी पहन करके आओगे ठीक है बिलकुल अच्छे लगेगा हमें इसका जवार दीजिए सही बात है, देविंदर राना बहुत अच्छा बोले हैं, वक्त की बात है, वक्त सब का आता है इसका अंसर क्या होगा, यह थी किसी संक्या का 37 एक वटे दो इसका करेंगे, 37 एक वटे दो, इन्टू हंडर्ड, कितना हो जाएगा, पचिस्तिया, पिचत्तर, पचिच्चो के सो, तीन वटे आठ, इसके में पे तीन वटे आठ हो जाएगा, अब इसने कहा है, तीन वटे आठ, इन वटे आठ ही होगा, बिलकुल, 37 एक वटे दो, इसने बोला है, यदी 900 हो, तो संक्या कितना बोला है, संक्या 900 हो, यह संक्या बोला है, बनो जी मेरे, 900 हो, तीन वटे आठ परावर कितने के हो, 900 के, यह तो बोला है, तीन वटे आठ परावर, 900 हो, तो तीन तिया, नो, तीन अठे, चौविस कुल वैलू हमा के सवाल बोला कुल बेलू ? सवाल में हिए सभी अचेंज कर दिया उस संक्यां का बांट सभी एक वैठा 2 तो इसका निकालना आए बासट सही एक वैठा 2 . बासट सही एक वैठा 2 होगा तमारा – 125 वैठा 2 125 वैठा 2% का मतलब100 इसको इसको विंु निया एसे न कर सकते हैं तो इसका ही 2415 वैटा दो कौछ 1200 का 125 वटा बो प्रैतीसल बारी 25 बढूंज। 000-200 करते होंивать हुआ कि बोंयां में शाथ की जीडियो कि धन्benु जीडियों, जीडियों yani हुआ का मज में आगए हुआ आ हुआ को बाते कर लो पहले analyzing बात कर लो पहले, बात में समझते बने, यह सर समझ में नहीं आया, समझ में आगया यह, नेक्ष्ट कोशन, यह कोशन है, अधिकतर यहां से कोशन बनता है, बहुत जबरदस्त, एक कोशन यहां से बनना ही, यह ध्यान रखना, यह कैसा बनेगा और कैसे सॉल्व करोगे, हम बताएंगे इसको, बहुत आसान तरीके से, बहुत आसन तरीके से, यहां से कोशन बनता ही, बनता है, अब पढ़ाई कर लोगे न, तो बढ़िया रहेगा, नहीं मट्टी खराब हो जाएगी, क्रिया खराब, जिसे बोलते हैं, क्रिया खराब, वही कंडिसन हो जाएगी, कोई ना पूछे तो मैं बाद में, कोई ना पूछेगा तो मैं ध्यान डखना, क्यों बेकार के असके बाहेगा, जब तेरा दिल किसी का आथ तो तूट जाएगा, उस्ताकों से दोस्ती करके, देख मेरे दोस्त, अपनी काम्यावी पर मुस्कुराएगा, पता है, यह कंडिशन नहीं मट्टी खराब हो जाएगे आपकी, फोड़ा महनत, लगन, करके देखो, तब ही आपके कुछ हो सकता है, अथरवाइस, कोई चांस नहीं है, इसका अंसर दीजिए सभी लोग, एक बार किलास को सेर मार दीजिए, आज पतानिक कसम खा करके आयों, जो किलास सेर नहीं कर रहे है, घरवाले अर्थी उठा देंगे, इसका अंसर दीजिए, इसका अंसर क्या होगा, भिन में, यह बोला है, किसी भिन में, एक सो चालिस परसें ब्रद्धी करने पर, हर बार, हर में, हर में एक सो पचास ब्रद्धी करने पर, यह कह रहा है, अंसर पटे हर, जो उपर वाली वैलू जो होती है, एक से नीचा वाली वाई, इसको बोला है, अंसर नीचा वाली को फर, अब इसमें बोला है, अंसर में, एक सो चालिस प्रद्धी करने के लिए, हम उससे उल्टे चलना है, सर जी मौजगर्दी साहिरी में, बिल्कुल मौजगर्दी में आपको बताओं, बिल्कुल मौजगर्दी, यह क्या है, अंस में, जब यह कह रहा है, अंस की, तो हमें वो हर्मे कर देना है, हम बिपरिच चलेंगे, बहुत खता है, हम किसी की बात नहीं मानेंगे, हम बिपरिच चलेंगे, तो इसने बोला है, अंस में ब्रद्दी करने के लिए, 140, 100 हमारे पास पहले था, तो 140 कितना हो गया, 240, हम इस से उल्टे चलेंगे, तु अपनी चला तो हम अपनी चलाएंगे, तो इसने बोला, हर में ब्रद्दी कर यह, हर उल्टा नीचे है, तो हम अंस में करेंगे, अंस म कर दी 200 कर दी 240 ऐसे ही जो सवाल में कह रहा है इसको उल्टा करके चलना है तो उल्टा करने के बाद कि इसको उल्टा करने के बाद इसको गुणा में रख दिना जो दे रखा है 4 वटा 15 प्राप्त हो रहा है बस अगर हम वैसे करते अंस में कह रहा था अंस में 240 करते हर में 200 करते तो बरावर रखना पड़ता चार वटे 15 के तो हमने इसको उल्टा बना दिया इसको उल्टा बना दिया जीरो से जीरो खतम अच्छे करेंगे 25 पंद्र है चार से चार्चिंग 24 तो कितना वनेगा 5 वटा 18 आप कहेंगे सर आप्सन में तो है नहीं आप्सन में कोई दिक्कत ने आप्सन में नहीं तो एक और तो है हमारा यह तो है बेसिक तयारी घास अहां से करें बताओ बेसिक तयारी चैनल पर जोड़ों तो सही मैत की करनी किसकी मैत के लिए चैनल से जोड़ों इसका क्या होगा इसका होगा option E option E, इन मैं से कोई नहीं क्या होगा, option E, ध्यान रखना option E, पांच वटे 18 बिल्कुर सही है, जिसी का 5 बेट 18 बिल्कुर सही है समझ में आया है? दुवारा तो नहीं बता ना, एक बार दुवारा बता दो आपको दिक्कत होगी, मुझे पता है दिक्कत होगी सवालों बोला इसमें, 140% ब्रद्धी, अंस में बोला यह होता है अगर अंस में 140 बोल रहा है तो हम करेंगे हर में 240, 100 अपनी तरब से बढ़ा करके चलना है, अब यह कह रहा है, हर में 1500 परसेंट ब्रधी, हर में क्यार्चिंग चौबिस पांच तीए पंद्रह पचंप पच्छिस तो कितना हो जाएगा पांच बटा अठारा यही आपका अंसर होगा कि कमज में आ गया वही एप पर पॉलिटी भी चलेगी थोड़ा सबर करें धेरिया रखिए पॉलिटी में ही पड़ाऊंगा ठीक है ना जितना पॉलिटी में जा आ था ने इतना ही में जाएगा एप पर भी आऊंगा नेक्स्ट अब यहां एक कुश्चन आया आपके सामने बहुत बढ़िया कुश्चन अब पुर्जी खराब हो जाएंगे ध्याम लगना अब महत नहीं करोगे तो ऐसा कुश्चन है बहुत हतरना कवाला फटा पोस्टर निकला हीरो सेलेक्शन लो और लाइफ को बहती निमनाओ सेलेक्शन नहीं हुआ तो पता क्या होगा जो ना कहने वाला हुई आपसे कहेगा अब बड़ी महनत की थी आपने कॉलिटी बहुत अच्छा पढ़ाओंगि बिलकुल आप आजाना आप पढ़ा ले ना कोई दिखकर रही आ है जी के याद ने होता है कैसे याद रखें जी के जी के तो जी के ही याद होगा पता है जी ओ, एक लाइफ ठीक है, लाइफ में जी ओ, जी के याद होगा, जी के होगा, भूट करके पीजाओ, लिक-लिक कर याद होगा, बहुत बहतिन तरीके से, इसका अंसर, 120 पुर्जों के मोटर में, 5% पुर्जे खराब थे, ठीक है, 5% पुर्जे खराब थे, 80 मशीनी पुर्जों के दूसरे मोटर में, 10% पुर्जे खराब थे, दोनों मोटरों को मिलाकर, खराब मशीन में पुर्जों की संक्या कितनी थी, इसका अंसर दीजिए, इसका अंसर दीजिए, इसका अंसर सभी का आना चाहिए, दिनेश, शौनू, इसका अंसर दिनेश, शौनू, सभीज होगे, चलो हम कर बाते हैं, तोटल एक्सववीस पूर्दे थे हमारे पाश, कितने थे एक्सववीस पूर्दे हैं, पुर्जे कुछ ज्यादा नहीं होगा हिमारे पास सभी लाव ले रहे हैं ज्यादा पुर्ज होगा 120 पुर्जे थे एक सो बीस मैं से 5% पुर्जे खराब हो गए कितने 5% पुर्जे खराब थे 5% का मलब इसका 5% कितना होगा बारफ पंजे साथ सौरी 5% पुर्जे का मलब जीरो से जीरो खतल पास दुनी दस दो चिक्के बाराफ छे पुर्जे खराब थे 120 मैं से कितने 5% मलब छे पुर्जे खराब थे यह होगा खराब पुर्जे अब इसने कहा असी मसीनी पुर्जे दूसरी मोटर में असी थे इसमें असी थे इसमें कितने खराब थे 10% असी का 10% निकाला आपने तो कितना आया जीरो से जीरो आठ पुर्जे होगे आठ पुर्जे खराब थे अब टोटल पुर्जे कितने खराब होगे आठ आच हैं आठ जै 80 यह था 120 यह था 200 हो गया जीरो से दो जीरो खतम दो सत्ता चौदा साथ प्रेथिसत किसका अंसर है बहुत अच्छा अंसर बहुत जबर्दस्त अब यह क्या बाते कर रहे हैं यह तो तो तुम कहां की तैयारी कर रहे हो भई मुझे लगता है 15 अगस्त की पिलानिंग आपकी दिखेए 2000 रोण करनेगी लाल के रिए पर धंड़ा आप पर फेराये जायेगा आप पर फेरवाये जायेगा मुझे लगता है अभी पिलानिंग तैयारी की तैयार कर रहे है ताकि 15 करो हमारे प्रिधान मंत्री जी को 2,000 रोपड कर लेने तो कि माउंट एबरेश्ट पर जाने की तैयारी कर रहे हो रिकॉर्ड बना हुए मैत पढ़ लो पहले बाद मैत तैया है जाने की तैयारी करना नेक्स्ट कोशन आपके शामने मैं जंगल लाल के लिए पर जाओगे गात्री कमारे बिलकुल जाना ठीक है सर आज से सर कोशन की अंसर सबसे पहले दिये है बिलकुर सौनुने सबी कोशन की अंसर सबसे पहले दिये है बिलकुल हमार नाम करना बिलकुल करना असाय ऑसानुर्ण सिंग ने बहुत अच्छा अंसर दिया, सबसे पहले दिये है इसका अंसर क्या होगा बिलकुल हमारे स्टुडेंट हैं, बिलकुल यह यह आप सेयर नहीं कर पाते आज तो पता नहीं कसम खा कर के आए हैं आज किलाज में इतना सेयर नहीं करना ठीक है तो किसी ने कसम दे दी कि आज आज रिकॉर्ड नहीं टूटाप पर नेक्ष्ट एक बैक्ति के पास कुछ धनरासी है उसने उस रासी का 20% एक बस्तू में 20% एक बस्तू में खर्च किया और सेस का 5% परिभाहन पर इसका 5% परिभाहन पर इसके पास उसके बाद उसके पास 120 रुपे दान भी कर दिये इतना बड़ा दानी भी था 120 रुपे दान कर दिये फिर उसके पास 14 रुपे से इस बचे तो परिभाहन पर किया गया खर्च कितना था उसने परिभाहन पर कितने खर्च किये Sir, Mount Everest में जा कर देश के लिए कुछ करना चाहते हैं जैसे Modishe आइस क्रीम शाइlles अच्छा Modishe आपके साथ आइस क्रीम बिल्कुल कुछ ऐसा करो मोडिजी आपके साथ आइस क्रीम काएं ठीक है बहुत अच्छा लेएगा जिस दिन यह दिन होगा, ठीक है? राज, राजपूत, बिल्कुल, देविंदर, राना, रोही, नाम लिया करेंगे, बिल्कुल पढ़ा करो, फोश्या नहीं यह, एक ब्यक्ति के बाज, टोटल 100% में आपको बताता है, टोटल परसेंटेज में 100% का रॉल होता है, उसने 20% खरीदने के लिए खर्च करिए, उसने 20% एक बस्तू खरीदने के लिए, इसने 20% क्या करा, एक बस्तू खरीद ली 20% की है, टीक है? बचा कितना? 80% बचा, 20% खरीद ली, 80% का 5%, जो 80% का 5% परीवान पर खर्च कर दिया, और सेज का हमारे सोर पे थे 20 खर्च कर दिये तो सेज 80 परसे 80 का 5% 80 का 5 परसे 1 पर 20 20 चौक है 80 तो कितना 80 मैं से 4% 80 मैं से 4%, यह यह तो होगा 80 मैं से 4% खर्च कर दिये 80% में 4% परिवहन पर कितना खर्च करा है? परिवेन पर 4% कितना होगा? यह बचेगा हमरे पास 6-0 6-0 इंतो हमरे पास 6-0 अब उसने कहा उसके पास 1400 रुपए बचे कितने? 1400 रुपए बचे और 120 रुपए दान दिये 1200 रुपए जो दान दिये 1400 मैसी तो भचे pocket money मैंसे 120 रुपे दान दी है 14 रुपे बचे तो उसके पास कितने रुपे थे हैं यहां थे 1520 रुपे कितने थे 1520 रुपे 76 प्रेतिसत बराबर 1520 के इंटू 100 प्रेतिसत कितना होगा इंटू 100 प्रेतिसत कितना होगा यही कह रहा है तर थोड़ा सा 80 समझ में आ गया 46 दूनी कितना हो गया 20 टोटल हमारे पास 2000 रुपे थे टोटल थे 2000 अब 2000 मैं से 20% बस्तू पर कर दिये अब इसको समझ लिए पहले मैथट से समझ यह फिर इसको ट्रिक से कर वाऊँगा पहले इसको बेज से समझ यह उसके बाद ट्रिक से कर वाऊँगा तो आपके समझ भी नहीं आएगा गलत सर्च गलत नहीं सही है मैं आपको बताऊँगा तिक है समझ में आ गया 76 दूनी 2000 आ गया 2000 में से 20% बस्तू पर कर दिये कर बिस परसेंट बस्तू पर कर रहे इसका कितना करा किसने कर रहा कितना कर रहा यहिए करा आपके च्दू लदी 20 तो बस्तू पर खर्च कर रहे 400 रुपे इसने बस्तू पर खर्च कर दिये, कितने बस्तू पर, इसके पास यहां कितने बचे, 1600 रुपे बचे, 1600 रुपे बचे, अब इसने 1520 रुपे उसके यहां बचे थे, 1520 रुपे, 16 में से 1520 के कितने बचे, 80 रुपे बचे यहां पर, 80 रुपे जो इसने करे थे, दान के लिए किस के लिए दान के लिए कितने खर्च करें दान के लिए खर्च करें असी रुपे कि अमज में आ गया असी रुपे खर्च करें दान के लिए दिखा ही नहीं दे रहा इसको देखिए पहले एक बार हो इसको एक बार और देखिए बोट को छोटा पड़ जाता है, थोड़ा, 100%, यह हमारे पास, 100% में से, 20% इसने बस तूपर खर्च करे, 20% बस तूपर खर्च करे, हमारे पास 80% रहे गया, 80 में से, 5% किस पर खर्च करे, 80 का 5% करे, हमारे 80 का 5%, 80 बचा, 80%, 80 का 5% इसने खर्च करा, 80 का 5% कितना होगा, 485 तो 4 रुपे, 4% होगया, 4% इसने खर्च करा, परी बहन पर, तो उसके बाद कितना बचा, 6% बचा, 6% यह बचा, और वहां कितना बता, 1400 उसके पास 6 रुपे, 120 दान दिये, टोटल 1520 रुपे, पॉकिट मनी बचे थे, इसने बोलते हैं पॉकिट मने, 6% बराबर, 1220 के, 1% बराबर 1520 बते, 6 रुपे, बसू तो 100 निकालना तो, टोटल 100% निकालना है तो 100, 76 दूनी, एक सब आमन, तो टोटल 2000 रुपए आगे हमारे, जो हमारे पास रुपए थे, कितने थे, 2000 रुपए आगे जो हमारे पास रुपए थे, 2000 में से 20%, इस ने गा, 20% किस पर खर्च करे, बस तूपर, इस में 20% निकाल दो, कितना बचेगा, 0 स जीरो खतम, तो 20 दूनी, 400, 400 हमने 2000 में से निकाल दिये, तो कितने बचे, ये बचे हमारे पास, चार सो निकालने वाज ये बच्चे हमारे पास सोले सो सोले सो में से पंद्रह सो बीस रुपए हमारे पास बच्चे थे कितने पंद्रह सो बीस रुपए बच्चे थे तो टोटल कितने रुपए दिये परीबान पर अस्ची रुपए परीबान पर कितने दिये 80 रुपे इसको समझना है सर चार बटी 10 आ रहा है आप 40 कैसे ले रहे हो 40 कौन सा ले लिया 4 बटा 10 आ रहा है 40 तो मैंने कहीं नहीं लिया 4% 4% 4% लिया है 40 तो मैंने कहीं नहीं लिया Next इसको एक बार समझे 100% था हमारा 20% बस दूपर 80% का 5% कितना बचे 4 80% का 5% कितना आएगा 4 आएगा 85% कितना आएगा 0-0 खतम 40 40 बटा 10 बचेगा 0-0 खतम हो जाएगा 4% बचेगा 4% यहां से हमने घटा दिया 4% घटा दिया तो 46% बचा 46% बराबर 1520 के 46 से भाग दोगे 1% बराबर 1520 बटे 60 यहां 100% करोगे तो यहां भी 100 की उड़ा कर दोगे तो यहां 26 से भाग दिया 2 का 2 बार जाएगा 20 इंटू 100 तो कितना हो जाएगा 2000 में से 20% हमने बस्तू पर खर्च कर दिया 2000 के 20% कितना हो जाएगा 480 पर खर्च कर दिया तो बचेगा 16 में से 100 में से 1520 पर पॉकिट मनी बची थी जो 16 और 1520 के बीच का डिफरेंट 80 80 रुपे क्या बचा परीवहन पर खर्च किया गया ठीक है परीवहन पर खर्च किया गया बचा हमारे पास 80 रुपे समझ में आ गया होगा बताइए सभी लोग SSC GD में आएगा ध्यान रखना ये सवाल SSC GD में 100% आएगा ये सवाल ध्यान रखना जितनी लापरवाई कर रहे हो जितनी लापरवाई कर रहे हो SSGD में आएगा इसको ढंक समाझ ले न वीडियो को दुबारा देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से नेक्स्ट इसका अंसर दो बसरत है बच्चे किस से राजी रहते हैं बता है मैं बताऊं बच्चे राजी रहते हैं अधिक्तर अई बताऊं किस से राजी रहते हैं अधिक्तर उससे राई रहते हैं कह दिया ना A प्लस B इतने दिन में बी प्लस से इतने दिन में और दौन मिलकर कितने दिन में करेंगे तो उससे राजी रहते हैं आसान निकल जाएं यह नहीं देखते कोशन का लेविल कोशन किस प्रकार गुमाने वाला कोशन पूछा जा सकता यह नहीं देखते ठीक है इसका अंसर दीजिए 1980 से 1990 तक किस देश की आवादी 20% बढ़ी 1990 से 2000 तक किसी देश की आवादी 20% बढ़ी 2000 से 2010 तक किसी देश की आवादी 20% बढ़ी तो 1990 से 1980 से 2010 तक उस देश की आवादी कितने परसंट बढ़ी इसका अंसर देंगे सभी लोग कि इसका अंसर देंगे सभी लोग अब यह कर रहा है 1990 से 80 तक इतने बार बढ़ गई एक टाइम फर्स्ट टाइम सेकेंड टाइम और थार्ड टाइम तीन बार आबादी बढ़ गई है यह ध्यान रगना कितने परसेंट बढ़ गई है 20% 20% का मतलब एक बटा पांच 5 ती इतनी होग़े 6 रगधर यह कंडिसेंट पांच 26 तीन बार बढ़ दाई है यह करना है इसका क्यूब करोगे 125 होगा इसका क्यूब करोगे 260 होगा बढ़ी कितनी है drama सब्स्क्रा Take care एक ग्यारा में से दो गए कितना बचा नो एक क्यानवे का बढ़ी कितने पर एक सो पच्छिस पर एक सो पच्छिस पर कितना यह करना है इसको करों एक से बचानव कितना बचे सता 35ंच एक शोदे मांद दो नुए दो करना है कि आंदुए दैस पान यट है चालिस आठ आठ आएगा बहतर पॉंट आठ पर जिसा ऑप्शन सी इसका सही अंसर होगा बहतर पॉंट आठ बिल्कुर राजवीर सिंग राजवीर सिंग बहुत अच्छा अंसर आया है बच्चे चले गए ना कोशन थोड़ा हाट दे दिया ना एक कोशन तो उस पर चले गए बच्चे राजवीर सिंग से रहते हैं नेक्स्ट कोशन रतन बिल्कुर सही अंसर ऑप्शन सी इसका सही इंसर होगा थोड़ा कोशन को देखा करते हैं सीजियल सेकिंड एक्जाम आया यह सीजियल का टोटल एससी करवा रहा हूं मैं एससी टोटल एससी के कोशन होंगे इसके बाद दो तीन एंटी पीसी का आपको करना है एक कोशन यह है यह उसी बेस पर है जो मैंने अभी आपको करवाया था इसको भी समझना है जिसको पहला वाला समझ में आया इससे थोड़ा ध्यान से देखें इसको पहला कोशन समझ में नहीं आया इसको थोड़ा ध्यान से देखें इसमें क्या है राम ने अपनी आया का 4% charity को दान दे दिया, तोटल हमारे पास 100% सर मेरा नाम भी लो, काब्या बिल्कुल आपका नाम लेंगे, ठीक है, काब्या, तोटल हमारे पास 100% होता है, कितना, 100% 100% में 4% दान दे दिया, 4% दान दे दिया, कितना 4% नाम, यहां मत करो, आपने यहां करना अच्छा नहीं, नाम करो अपने माता पिता का ताकि सर्व एक गर्ब से उठे, उनको यह फीलो, कि हमारे बच्ची ने हमारे नाम कर दिया, वहां नाम करो, यहां तो एक फॉरमल्टी होती है, आपको नाम ले लिया, तो आप खुस हो जा तो इसने हमारा नाम कर दिया, अपना तो क्या क्या हमारा नाम कर दिया, ताकि आपको एक सम्मानि द्रश्टी से देखें, आपका आपका भी नाम हो, उसमें समाज का भी नाम हो, सब का नाम हो, इसने बोला 4% charity को दान दे दिया 4% इसने दान दे दिया 100 मैसे तो बचा कितना 90% बचा अब सेज का 10% बैंक में जमा कर दिया इसका 10% इसका 10% निकालोगे 0 से 0 कतब 90 का माइनस 9.6 इसको घटा देंगे तो बचे गा कितना 0.4 और यहां बचा कितना 5 4 84 का सपस बचे गया ठीक है यही बचे गया 6 अब इसमें घटा होगे 96 कितना 9.6 0.0 यहां से कैरी ले लिया 10 में 6 गया 4 यहां 5 15 में से 9 गया कितने बचे अंदर में से 9 गया यही बचे 6 8 यही बचेगा ना 6.4 बचेगा 6.4 इसके पास जो 6 बचा 6 बची धन्रासी जो उसके पास 6.4 6.4 नहीं था कितना था सवाल में 864 कितना था 8 640 पॉंट हटाया नीचे एक 0 बढ़ा लिए इससे यह खतम एक बार एक की बैलू कितने आजाएगी 100 यह 0 और इसके गुणा हो जाएगी तो 100 हो जाएगी तो मूल बैलू हमारी परसेंटेक कितनी है 100% इंटू 100 और कर दोगे तो कितना आजाएगा यह आजाएगा 10,000 रुपे बस यही सवाल है बस कुछना इसी को गुमा रखा है एक सवाल को बड़ा रूप दे रखा है इस सवाल को बड़ा रूप दे रखा है ठीक है कितना जाएगा 10,000 इसका सही अंसर होगा 10,000 इसका सही अंसर होगा Next Next question इसका अंसर दो भई सभी लोग अभी कहाने चाहिए इसका अंसर कल चुनाब बाले कोशन चलेंगा आज तो चुनाब बाले नहीं हुए हैं कल चुनाब बाले चलेंगे इसका सभी जवाब देंगे भई एक टीम में पहत अभी कहान चले गए भई Constable exam में usable हैं क्या यह कुशन मैं बोल नहीं रहा है यह कुशन math का कोई level नहीं होता level होता है आपका आपका क्या आपकर क्या आता है percentage कब खतम होगी 2, 1, 2 कल class होगी और परस होगी 2 कितना class में खतम कर दूँगा ठीक है लेविल आपका होता है आपको कितना आता है कोशन का कोई level नहीं होता है कोशन आप जाने के लिए कुशी पूछ ले ठीक है कोशन का कोई level नहीं होता है लेविल आपका होता है इस बात को mind में set कर ले ना कोसं के लिए पूछने के लए बहुत इजीपूछ ले पूछने के लिए हाड पूछ ले आप पर क्या आता एक जाम प्रूसत देखेगा है एक जाम ये देखागा कि इसमें क्या की मैं 30 at 35 खेल जित्ती है जो के लेगा हैं खेलों का 60% था, तो टीम में कितने खेल, कितने खेल खेले, टीम में कितने खेल खेले, इसका अंसर दीजिए, मैं बार-बार बोल रहा हूं भाई, कोई लेविल नहीं होता, लेविल आपका होता है, जितना कोईजी को भी करना, हाइड को भी करना, आपको करना है, एक्जामनर देने के लिए shift बंतियां काफी shift बंतियां exam में काफी इसका मनलब काफी अब suppose करिए 50 shift बन नहीं है 50 में क्या hard ही देगा 50 में दो question easy भी देगा एक chapter के hard भी देगा सारे question को एक label होता है सब question को एक खटा करके वो divide कर दे जाता है अगर percentage का question easy पूज रहा है तो किसी और subject है थोड़ा टप कर देगा किसी और chapter का इसलिए question का कोई label नहीं होता है level आपका होता है hard question को भी आपको करना easy को भी आपको करना है ठीक है question का कोई label नहीं होता अगर आप question का label देखोगे तो आपका भी selection ले पाओगे label देखना है आपका आप पर कितना आता है नेक्स्ट इसका जबब देंगे एक team ने 45 खेल जीतती है तो उससे खेलेगा एक खेलोगा 60% था, 60% की value कितने होती है, 60% की value यह होती है तीन वटा 5, उसके पास 5 में से 3 था टोटल होससे खेल खेलने पर 5 उसके पास 3 था एक 30 परसेंट होगा तो 3 बराबर कितने के था 45 तो 3 से काटोंगा से 15 रूह पैल वैलू कितनी है 15 भी 10 पे है प्स यहीं सवाल है बहुत घुमा रखा इसने हैं ऐसे कोस्णomina ऐसे कोशनल कम पूछा गया ऐसे का का आब कि रेल्बे कितना बड़ा कितना बच्चे फारें बड़ता है ऐसे में पूछ लेता पर्सेंटेस से चौश संगा पाकू इसकी सभी लोग शेकर सकति का अग्जां पर वे दसंकों से फेल हो गया, एक डेक्ती था A, विनेराज बिलकुल 20 है, देविंदराना बिलकुल 20 है, राज, वाग कौन से खुजी में डूप गया है, विनेराज, ठीक है, इसका क्यों, A को 20 परसंट और पराप्त हुए, कितने 20 परसंट, A को 20 परसंट पराप्त हुए, तो वो बंदा 20% ले करके 10 अंकों से फेल हो गया 10 अंक की 20% लिए 10 और अंक मिल जाते उसे तो पास हो जाता तो यह हो गया फेल क्या हो गया फेल फिर दूसरा बी आया बी ने 50% अंक लिए तो वह 20% से पास हो गया यानि की इतने थे 28 और जानल yes और ज्यादा थे अब इसना वोल हमें टोटल рांक बताइए उससे परिक्षा में उत्रिण JUNK कीजिए पास होने के लिए उसे अंक कितने चाहिए परिक्षा में उत्रिणांक ज्याद कीजिए, पास होने के लिए कितने अंक चाहिए, पास होने के लिए हम बताएंगे कितने अंक चाहिए उसे, अब ये कहला है टोटल, इसको जोड़ दें कितना हो जाएगा, तीस, विपरित को हमेशा जोड़ देंगे, पास फेल को, अब प क्या निकल गया फूल-ंक यह हम से कहता एंध़ flour तोटल पेपर इना नमबर का था तोटल ईंध़ एका था एम से इसने भूला पास होने के लिए लिए 5 इट थे वास होने के लिए टीजेश्य वीस परसंट तो प्राप्त करें 20%, प्राप्त करें, 100 का 20% 20 होगा, 10 नमबर मिल जाते तो पास हो जाता, पास होने के लिए 30 अंक चाहिए, या तो इससे कर लो, यहां से, और यहां कहते 50% अंक प्राप्त किये उसने, तीक है, इसका 50% 50 होगा, 20 और अधिक लिए आया, तो 50 में से 20 अधिक ल पताईए समझ में आया नहीं। इसका क्या होगा साइए थीस होगा स्थीस थारटीज दर आइट अंसर समझ में आया नहीं। बताईए सभी लोग बिनेराज अब का चले गए आज कई भंडारा वगर आए गया। किया चपल भूल करके आगे मंदिर में बाहर उन्हें देखने जा रहे हो बार बार नेक्ष्ट रहे है कि बताइए जल्दी कि नेक्ष्ट कोश्टन कि समझ में आ गया है कि इसका अंसर देंगे भई यह कोश्टन बिल्कुर सेम इसी पर आदा लिता है सभी को इसका जवाब देना है आज तो पता नहीं कैसे डीले पड़ोगे बहुत हलके पड़ देओ आप ऐसे हलके पड़ने से काम थोड़ी चलेगा कल को मैं आपको हलका नहीं पढ़ने दूंगा, मैं इस बात की गारंटी लेता हूँ, ठीक है, कल को आप हलके नहीं पढ़ोगे, ऐसे कुस्षन लेकर कहाऊँगा, इसका अंसर दीजिए सभी लोग, अनिल ने 30% डंग पराप्त करें और 40 संकों से फेल हो गया, इसमा फेले नहीं अनिल था, बहुत अच्छा व्यक्ति था, ईस्परसेंट रंग परात किये, और 40 संकों से फेल हो गया, ये काम हुआ इसकों साथ, अगरी दुरगटन होगई, 50 % सब्स्क्राप्ट करने गाद 40 अग्वों से फेल हो गया उसके बाल उसका दोस्त सुनील कि तुनील ने कि 22 परसेंट अग्व प्राप्ट करें है हो और 22 अंक अधिकते इसे 32 अंक अधिकते यह नी पास हो गया बहुत अच्छा इस्टुनेंट इसे तो पास हो गया अब टोटल उसने कितने अंक प्राप्त किये तोटल अंक कितने प्राप्त हुए स्वारी 32 का लेना ऐसे इसको डिफरेंट को घटा दें कितना आएगा 12 इसको जोड़ देंगे विप्रित कितना जाएगा कितना जाएगा 600 नंबर का पूरांग था बस यहीं खत्म है अंसर में क्या होगा 600 है कहीं पर और यहां जाएगा अगर यह कहता है पास होने के लिए कितने अंग चाहिए 600 का 30 निगालते और 40 जोड़ देते छेतिया 18 और 40 220 पास होने के लिए बिल्कुल बहुत बढ़िया यह कहना चाहरे है बिल्कुल बहुत अच्छा हमज़े में आ गया नेक्स्ट ठीक है आज की क्लास कैसी लगी वही एक बार क्लास को लाइक करिए शेयर करिए चैनल को सब्सक्राइब कर दिए जो पहली बार च क्लास में मज़ा आया नहीं नहीं आप बताएए मज़ा आ नहीं का समय के proprio आज की किलास को ही खत्म करते हैं मिद्कुल क calorie कर वाएंगा आपको प्रधानी का चुनाब और अच्छे पत के दावेदार बनाई जाएंगा आपा आप समय से आना है तक उल्फ होगये केध पर चल कर दिया करो मज़जा आता है जब किलास को ना चीजा जाते हैं जी अपनी अपना परीबार से आप लगाब नहीं रखेंगे किलास को चीन непरेंगे तो कैसे बात बनेगी आपका सेलक्चिंदी तो देना है यह नहीं आपके साथ उन बच्चों का भाएदा हो जाए उन बच्च प्रपचे जाने का कम होने का करन्ड क्या होता है उनको चाहिए एकदम हाट लेविल का कोशन जब तक आपके कौंसेट समझ में नहीं आएंगे तब तक ट्रिक कैसे पैदा करोगे, ट्रिक जो पैदा होती है, कॉंसेप्स से पैदा होती है, केल कुरसन कम कर लो, ट्रिक पैदा हो जाती है, एक तो होता, दो दूनी चार गुणा करोगे, एक हों पता, दो दूनी चार होते हैं, उसे क्यों के लिखेंगे, यही को ट्रिक होती है, बस परिक्षा परिक्षा से डट करके मुकाबला करना है किस परकार आप मुकाबला करोगे मिलते हैं कल की क्लास में जहिं सभी सात्यों के लिए जुड़ना है अपने समय पर